संभल से अगली खबर, अपनी ही पार्टी पर बरसे सपा सांसद डॉक्टर Shafiqur Rahman Barq. हार के लिए अखिलेश यादव के सलाहकार जिम्मेदार रहेंगे, कहा है बर्क ने। बसपा का मुस्लिम कार्ड हो सकता है कामयाब, ये भी कहा और बर्क ने पार्टी पर नजरअंदाज करने का आरोप लगाया है। सपा सांसद ने अपनी ही पार्टी पर को लेकर कई बड़ी बातें कही हैं। पार्टी प्रत्याशी का किया विरोध Shafiqur Rahman Barq ने और बर्क ने निर्दलीय प्रत्याशी को अपना समर्थन दिया है। संभल सपा में सांसद और विधायक गुट आमने सामने आ गए हैं। अपनी ही पार्टी पर बरसे हैं Shafiqur Rahman Barq, समाजवादी पार्टी के सांसद हैं और हार के लिए उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव के जो सलाहकार हैं वो जिम्मेदार हैं। बसपा का जो मुस्लिम कार्ड है वो सफल हो सकता है, ये भी कहा है Shafiqur Rahman Barq ने।
जहाँ तक साहब का ताल्लुक है, उनका पॉलिटिकल कैरियर मेरे सामने है, सारे मेरे नहीं सब लोगों के संभल के सामने है कि उन्होंने हमारे साथ क्या किया।
जी। जी, जी।
मैं समाजवादी का इलेक्शन लड़ा सन 14 में।
जी। जी, जी।
सन 14 में जो BJP जिसमें आई, इन्होंने खुल्लम खुल्ला मेरी मुखालफत की।
जी। जी हाँ। जी।
समाज मतलब ये है कि BJP लड़ाई इन्होंने।
जी। जी।
मैंने शिकायत भी की पार्टी से, ऑफिस से, अखिलेश वगैरह इनसे सबसे, मैंने कहा भाई इनको रोकिए, ये पार्टी की मुखालफत क्यों कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने खुलकर लड़ाई और कोई बहरहाल ठीक है, फिर भी मैं जीत गया।
हुँ। जी। जी।
निकाय चुनाव को लेकर वार पलटवार लगातार जारी है और इसी बीच सपा विधायक रविदास मेहरोत्रा ने बसपा के मुस्लिम कार्ड पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि भाजपा की बी टीम है बसपा, भाजपा को मदद पहुंचाने के लिए मुस्लिमों को टिकट दिया गया है बसपा की तरफ से।
देखिए, बहुजन समाज पार्टी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम बन गई है। भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए बीएसपी काम कर रही है, क्योंकि आय से अधिक संपत्ति में वो फंस रही हैं, इसलिए वो भारतीय जनता पार्टी का सहयोग करने का काम कर रही हैं। लेकिन जनता बहुत जागरूक है। आप देखिएगा कि मायावती के जो चुनाव लड़ रहे हैं, कहीं कोई जीत करके नहीं आएगा। और उत्तर प्रदेश में जो 4 बार मुख्यमंत्री रही हो, उसकी पार्टी का एक विधायक अपने दम पर खाली आया है और सारे वोट बीएसपी ने ट्रांसफर करने का काम किया था।
गाजियाबाद नगर निकाय चुनाव में पार्षद पद के लिए भाजपा का खाता खुल गया है। गाजियाबाद नगर निगम के वैशाली वार्ड संख्या 89 से भाजपा प्रत्याशी राजकुमार भाटी का निर्विरोध निर्वाचन हो गया है। पिछली बार राजकुमार भाटी की पत्नी पार्षद थी। दरअसल इस बार राजकुमार भाटी के विरोध में किसी भी पार्टी के उम्मीदवार ने नामांकन नहीं किया और निर्विरोध निर्वाचन के बाद राजकुमार भाटी ने कहा कि उनके वार्ड में लगातार विकास के काम हो रहे हैं।
गाजियाबाद में निकाय चुनाव में BJP ने अपना खाता खोल दिया है। अभी तक चुनाव नहीं हुए, लेकिन चुनाव से पहले ही BJP ने अपना खाता खोला। वार्ड नंबर 89 पर खाता खोल दिया है। निर्विरोध चुने गए हैं राजकुमार भाटी। ठाकुर राजकुमार भाटी, आप जीत गए हैं और निर्विरोध जीते हैं आप। किसी भी पार्टी ने आपके सामने कोई प्रत्याशी नहीं उतारा, ऐसा कैसे हुआ?
वार्ड में लोकप्रियता होने के कारण मुझे लगता है ऐसा हुआ है। इससे पहले मेरी पत्नी यहाँ से पार्षद थी और हमने जो काम करे यहाँ पर वो एक मिसाल कायम हुई है क्षेत्र के अंदर। और दूसरे बाहर से भी लोग आते हैं और वो देखते हैं कि भाई हमारा वार्ड कैसे आदर्श वार्ड की श्रेणी में, क्या कारण है। तो मुझे ये लगता है कि इसी वजह से यहाँ पर जो मुझे मेरे सामने कोई किसी प्रत्याशी ने कोई पर्चा नहीं भरा, कोई कैंडिडेट नहीं आया, तो उसका मैं बड़ा कारण यही मानता हूँ। मेरी एक तो छवि, ईमानदार छवि, साफ छवि का ही एक कारण मानता हूँ मैं।
राजकुमार जी, अब से पहले आपकी धर्मपत्नी यहाँ पर पार्षद थी और कुछ वादे भी जनता से किए होंगे कि पहले के जो कार्य थे अब आगे वाले जो अब आपका जो कार्यकाल चलेगा उसमें आप पूरे करा देंगे। तो वो ऐसे क्या मुद्दे हैं जो कि रह गए, छूट गए हैं?
यहाँ पर जो मुद्दे हैं कोई ऐसे कोई बड़े मुद्दे नहीं हैं, यहाँ के बड़े छोटे छोटे मुद्दे हैं, जनहित के मुद्दे होते हैं यहाँ, जैसे बिजली का मुद्दा होता है, पानी का मुद्दा होता है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।